स्वागत दोस्तों आप सभी का। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hindustan Aeronautical Ltd में आई हुई नई वैकेंसी के बारे में, जहां पे दोस्तों दसवीं पास और ITI वाले कैंडिडेट जो हैं फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो कैसे अप्लाई करना है पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताएंगे। दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आता हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे बात करते हैं Hindustan Aeronautical Ltd के बारे में। तो इस कंपनी के बारे में दोस्तों आप सभी जानते हैं, जितने भी एरोनॉटिकल कंपनीज़ हैं, मतलब आपके जितने भी हमारे डिफेंस के प्लेन्स वगैरह है, बेसिकली हॉल जो है बनाता है। इसका जॉब लोकेशन दोस्तों आपका ऑल ओवर इंडिया में कहीं पे भी हो सकता है। मोस्ट प्रोबेबली चांसेस ये है कि आपका Lucknow में जो है इसका जॉब लोकेशन रहे या फिर बेंगलुरु में जो है जॉब लोकेशन रहे। तो यहाँ पे अभी उसके रिगार्डिंग नहीं बात किया है। तो यहाँ पे दोस्तों चलते हैं, बात करते हैं कि यहाँ पे कौन कौन से कैंडिडेट जो हैं फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, क्या रिक्वायरमेंट है, सारी चीज़ जो है डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों इस फॉर्म की जो लास्ट डेट है, मैं अगर मैं आपको बताऊं तो तीस जनवरी दो तीस जून 2022 जो है इसकी लास्ट डेट है। तो अगर आपने अप्लाई नहीं किया है दोस्तों ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। चलिए यहाँ पे जो है बात करते हैं ITI वाले कैंडिडेट के लिए। तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे किसी प्रकार कोई भी एग्जामिनेशन वगैरह नहीं लिया जा रहा है। यहाँ पे turner, machinist, welder, electronic mechanics, air conditioning, refrigerator, diesel, COPA और पासा वाले कैंडिडेट जो यहाँ पे एलिजिबल हैं। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जो दिया गया है उसमें जो है आपका ट्वेल्थ के कैंडिडेट भी फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं, टेंथ के पास प्लस ITI वाले कैंडिडेट भी यहाँ पे एलिजिबल है। अब यहाँ पे चलिए फॉर्म के लिए कैसे फिलअप करना है उसके रिगार्डिंग बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है फॉर्म को फिलअप करने के लिए लिंक मैंने आपको दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, उसको क्लिक करेंगे। यहाँ पे ITI for apply for ITI apprentice पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ओके करेंगे। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे आप आते हो, यहाँ पे नीचे इसको स्क्रॉल डाउन करते हैं। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देखते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आता है। यहाँ पे जो है आपको सबसे पहले इसको टिक कर लेना है। अब टिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप जाते हैं अप्लाई फॉर अप्रेंटिस पे क्लिक करते हैं। इसको क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस जो है खुल के आया हुआ है। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे पूछा गया है कि क्या आपने पहले कभी अप्रेंटिसशिप वगैरह किया हुआ है, तो आपको सिंपल यहाँ पे नो पे डालना है, क्योंकि अगर आपने पहले कभी कहीं पे भी किया होगा तो आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है HAL डिपेंडेंट, अगर आपका कोई HAL इस कंपनी में कोई जान पहचान का है तो आप इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन देना पड़ेगा, नहीं है तो नो करके आगे बढ़ जाइए। इसके बाद यहाँ पे जो है आपको अपना नाम लिखना पड़ेगा, जो भी आपका नाम है दोस्तों अपना नाम टाइप कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे जो है जेंडर आपको अपना टाइप करना है, क्या जेंडर है। यहाँ पे जो है दोस्तों आपको मेल आईडी, इसके बाद दोस्तों मोबाइल नंबर आपको डालना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको फादर नेम जो है मेंशन करना है, जो भी आपके फादर का नाम हो दोस्तों आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आता है यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए। तो डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए आप यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हैं।
यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ कुछ आप इस प्रकार जो है अपना डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हैं, जैसे कि आपको स्क्रीन में दिख रहा है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप कौन सी ब्रांच के अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे देख लीजिए बहुत सारी ट्रेड्स यहाँ पे आए हैं, welder, turner, refrigerator, machinist grinder, machinist, instrument mechanics, fitter, electroplater, electrician, draughtsman, COPA and PASA. तो मान लीजिए आप जो है कोपा एंड पासा के लिए अप्लाई करें तो इसको क्लिक कर दीजिए। अगर आप फिटर के लिए अप्लाई करें तो फिटर को अप्लाई यहाँ पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे आधार कार्ड नंबर लिखना पड़ेगा। तो आपको आधार कार्ड नंबर जो है यहाँ पे बताना है। आधार कार्ड नंबर बताने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको नीचे जाना है। यहाँ पे देखिए अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन नंबर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो देखिए ये नंबर कहाँ से पाएंगे, हर एक वीडियो में जो भी होता है मैं यहाँ पे बताता हूँ। तो यहाँ पे देखिए इसको पाने के लिए आपको क्या करना है, आपको जो है इनकी वेबसाइट अप्रेंटिसशिप वाली वेबसाइट पे जाना है। तो यहाँ पे इस वेबसाइट पे कैसे जाएंगे, आपको करना कुछ नहीं है, आपको सीधे इसको कॉपी कर लेना है और यहाँ पे जो है नेक्स्ट टैब में जाके यहाँ पे सर्च करना है। तो सर्च करेंगे दोस्तों, आप देखेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का प्लेटफॉर्म खुल के आएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको जो है लॉगिन करना है, या फिर अगर आपने पहले से बना रखा तो लॉगिन कर सकते हैं, तो रजिस्टर पे आपको क्लिक करना है। अगर आप न्यू स्टूडेंट हैं, पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, तो आपको जो यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों जैसे आप रजिस्टर पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप देखते हो आपके सामने जो है यहाँ पे एज ए कैंडिडेट करने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे कैंडिडेट पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी आपकी पर्सनल डिटेल इन्फॉर्मेशन है सबको आपको यहाँ पे बारी बारी के यहाँ पे फिलअप करना है। आपको आधार कार्ड, आपको mail ID, mobile number, password, ये सब जो है यहाँ पे डालना है। इसको डालने के बाद यहाँ पे इसको टिक करने को यहाँ पे सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फ़ोटोज़ वगैरह और qualification डिटेल वगैरह पूछेगा, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे फिलअप कर देंगे। इसके बाद दोस्तों एक दिन कम से कम यहाँ पे लगता है इसका रजिस्ट्रेशन नंबर आने में, वही रजिस्ट्रेशन नंबर दोस्तों आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। ये रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद दोस्तों मान लीजिए आपका एग्जांपल के तौर पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर कुछ इस प्रकार का है, तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद आपको क्या करना है, ये कैप्चा कोड आपको शो कर रहा है, ये कैप्चा कोड जो है यहाँ पे टाइप कर देना है जो भी आपको शो करेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे सबमिट इनरोलमेंट फॉर्म, तो आपका फॉर्म जो है दोस्तों यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान रखिएगा अभी जो है देखिए enter valid apprenticeship registration number in capital, तो ये वैलिड नहीं है, ये मैं डेमो के तौर पे मैं बता रहा हूँ। तो आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर होगा आप यहाँ पे डाल के सिंपल तरीके से आप यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। फॉर्म को फिलअप करने के कोई भी एप्लीकेशन फ़ी वगैरह यहाँ पे नहीं लिया जा रहा है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ और भी इंफॉर्मेशन है, जैसे कि आपको बता दूँ यहाँ पे देख सकते हैं qualification तो मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे कौन कौन से कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आप और डिटेल में चाहते हैं तो इसका Notification वगैरह पढ़ सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं दिया गया है कि मैक्सिमम जो एज लिमिट है सत्ताईस साल होनी चाहिए। बाकी जो रिलैक्सेशन है वो आपको अकॉर्डिंग आपके कैटेगरी के हिसाब से जो है दिया जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ये लास्ट डेट है जहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो लास्ट डेट तो मैंने आपको 30 जून 2022 वीडियो के स्टार्टिंग बता दिया है। और यहाँ पे देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में क्या बोल रहा है, तो यहाँ पे देख सकते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर जो है आपका मेरिट बेस में होगा। मेरिट जो होगा दोस्तों 70 परसेंट जो वेटेज है आपके टेंथ आईटीआई के, जो आपका 70 परसेंट वेटेज है दोस्तों वो टेंथ के बेस में, जो टेंथ का परसेंटेज है उसके बेस में लिया जाएगा। और 30 परसेंट जो वेटेज है दोस्तों आपके आईटीआई में जो परसेंटेज आए हैं उसका जो है वेटेज लिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपका जो है एक मेरिट लिस्ट, मेरिट जो लिस्ट होती है वो बनाया जाएगा, उसके बेसिस जो है सिलेक्शन होगा। तो रिजल्ट दोस्तों यहाँ पे दिया गया है कि रिजल्ट जो है आपका पाँच सात दो हज़ार बाईस को जो है पब्लिश हो जाएगा इनकी वेबसाइट पे। ये देखिए वेबसाइट का लिंक भी दिया गया है, तो आप जो है इनकी वेबसाइट पे डेली विजिट करना है, बहुत ही सिंपल तरीका है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं तो आप ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। इस प्रकार दोस्तों आप यहाँ पे HAL पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो एक प्रकार से ट्रेनिंग प्रोग्राम है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो जो आप लोग के लिए हेल्पफुल है। अगर पसंद आया हो तो एक प्यारा सा लाइक, नहीं तो आप डिसलाइक करके इस वीडियो को और भी शेयर कर सकते हैं।